क्या दिल तूटने की वजह से एक्ट्रिस वैशाली ठक्कर ने लगा लिया मौत को गली हेलो दोस्तों आपने लॉगिन किया है फिल्म बीट वैशाली ठक्कर के सुसाइट का कारत दिल तूटने को माना जा रहा है क्या ही नहीं फंदे से लटक कर जान देनी वाली एक्ट्रिस ने कुछ दिन पहले ही सुसाइट के संकेत दे दिये थी शह दिन पहले ही वैशाली ने अपने सोशल मीडिया अकाउट पर सीलिंग फैन को दिखाते हुए एक रिल शेयर किया था आपको बता दी कि इन दौर में टीवी एक्ट्रिस वैशाली ठककर के फांसे लगा कर सुसाइट करने का मामला सामने आया है जिसके बाद से टीवी इंडस्ट्री में मातम चा गया है लेकिन जाच होने के बाद ही पुलिस इसके पुष्टी करेगी वही कयास लगाए जा रहे हैं कि फंदे से लटक कर चांद देने वाली एक्ट्रिस ने शायद कुछ दिन पहले ही सुसाइट के संकेत दे दिये थी शे दिन पहले ही वैशाली ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर सीलिंग फैन को दिखाते हुए एक वीडियो रील शेयर किया था वैशाली ने रील शेयर करते हुए मजा की अंदाज में लिखा था जिसका बंदा या बंदी ना हो वो पंखा गुमाए वही एक्ट्रिस के फॉल्वर्स भी उनके इस पोस्ट को मस्ती मजाग समझते हुए फ़नी कमेंट्स कर रहे थे एक यूजर ने लिखा भी था कितना हाई लेवल वाला टाइम पास इंदौर की पुलिस ने बताया है कि साई बाग कॉलोनी इस्तित अपने घर में वैशाली ठकर ने फासी के फंदे पर जूनकर अपनी जान दे दी साथ साल से माया नगली मुंबई में रहने के बाद वैशाली पिछले एक साल से इंदौर में ही आकर रहने लगी थी बात करें वैशाली की तो वैशाली ठकर की पढ़ाय लिखाई इंदौर के इस्कूल कॉलिज में हुई है जबकि उनका परिवार मूल रूप से उज्जयन के महितपूर का रहने वाला है उन्होंने इंदौर के एजुकेशनल मल्टी मीडिया रिसर्च सेंटर से पढ़कर एंकरिंग के छेत में हाथ अजमाया था उसके बाद मुम्मई चली गई और वहाँ पर एक्टिंग के दुनिया में कदम रखा मन मोहीनी, सुपर सिस्टर्स, विश और अमरिज जैसे कई सुपर हिज सीरियल में काम कर चुकी वैशाली ठककर ने पिछले साल अप्रेल में मिस्टर अफरिका का खिताब जीच चुके डॉक्टर अभी नंगदन से सगाई भी की थी लेकिन पुलिस तब तक इसकी कोई पुस्टी नहीं करेगी जब तक कि एमसल की टीम सुसाइड नोट को जांच नहीं कर लेती दोस्तों वैशाली की मौत की बजा क्या है ये तो आगे ही बता चलेगा क्योंकि जिस तरह सभी फैंस का आस लगा रहे हैं और फैंस बहुत जादा कम में डूबे हुए हैं क्योंकि वैशाली के ऐसे अचानक चला जाना फैंस को काफी जादा सब्में मिले गया है दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही टीवी और बॉलिपूर से जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे अगर आप ये वीडियो हमारा फेस्बूप पेज पर देख रहे हैं तो इसे भी जल्दी से लाइक कर दे